हाई गाइस तो आज बनाते हैं गुजिया ठीक है गुजिया बस थोड़े से बनाना मेहनत का काम है बस बाकी फ्राई होना बहुत ही असानी से फ्राई हो जाता है सु चलीये अझाहे बनाते है तो गुजिया की डोव को रेडि करते हैं तो गुजिया की डोव क सबसे पहलेремिसार सरी होती braking बना लिए भाकि मदले बाकी सरे काम के दूल करें तो उसके व क्या चाहिए ऐसे यह भी में आत्सक्ति अब Song या तु आप यूजिया कर सकतो घी और गी और कुकिंग वाल यह हम इंदे उसके पर कुकिंग वाल पिर उसमें चुटकी भर साइड डालेंगे ठीक है जाड जाड़ा कि नमक तु अब कर नमक डाले हैं तू बेक गुजिया नमकीयम और मैं अध़ा के दोख से अच posis मिक्स करना है कि हमारी अध़ा कुछ मगद जाए जब सकते कि उसका बहुत आपकर आपको क्या करना है अभाई इसे इतने अच्छे से मिक्स करो ताकि हम जब यह और परपस फ्रावर के लड़ू बनाए तो यह लड़ू बन जाए बागी आपको आगे वीडियो में देख जाए किस तरह से मैंने लड़ू बना और लड़ू बन गई एंड गाइस मैंने मैजिक किया और हमारी डोर रेडी हो गई तो नई गाईस सबसे पहले क्या करने आपको थंडे से पानी से उसे थोड़ थोड़ पानी से तोड़ थोड़ पानी डालके अच्छी से डो बना लेना है ठीक है डो बन जाए तो उसमें थोड़ी से वाइल ग्रीस कर लेना है एंड वन आवर के लिए छोड़ दो ठीक है अगर आपके बस और ज्यादा समय है तो अब इसे दो गंड़े के लिए अब हम दूसरे स्टेप में है जहां हम ग इस अच्छे से स्टर करते रहना है एंड इसको लाइट ब्राउन कलर देना है या को करते रहों जब लाइट ब्राउन के हो जाएंगे तो आप अपने गैस कर फ्लेम को off कर देना और इसे बड़े से बरतन में ट्रांस्फर कर देना है ठीक है ताकि थंडा हो सके झाल झाल उसी सेम कड़ाई में हम यहाँ पर अमारे जो ड्राइफरूट से उसे बस रोस्ट करेंगे जो कि यह कैसियो नचाद यूज करियो पदाम है काजू है ठीक है सेम मैंने इसको हिंदी में बोल दिया आम सॉरी यहाँ पर मैं यूज कर रही हूँ कोकोनट बदाम पिस्ता और काजू इन सब को अच्छे से स्टर करो और पस थोरे से दो मिनिट लगेंगे अराम से कुको जाएंगे इने में कुक करो और सेम रवावले वर्तन में डाल लेना जिसमें आपने रवा को डाला है और गाइंग्स बिना मावा के हमारा जो गुजिया वो बिल्कुल तूना है क्योंकि बिदावट रवा हमारा गुजिया कुछ भी नहीं है तो क्या करें हाँ पर मैंने रवा कुछ से बनाया है अगर रेटेपी चाहिए तो पर बता देना मैं पर रवा के विरस्ती एक बना से बता दूंगी बहुत असान है बनाना पस आपको 20 मिर्स लगें रामसर बंधी के बस इसे स्टर्ड करते रहो और कुछ करते हो यहां मैं यूज कर रही हूँ सुगर आप अपने स्वीटनेस के कॉर्डिंग इसे बैलंस कर आपको ज्यादा कम आप कितना ही खाते हो एंड बस इसे मिक्स करो अच्छे से अनिया मैं टेस्ट करें थी कि हमारा जो यह रवा में रवा में रवा बहुती स्टाफिंग में चीनी कितनी है तो बिल्कुल पॉफेक्टी चीनी है हमारे स्टाफिंग बिल्कुल रड़ी है त जाथे पतली एंड मोती मोती सी तुरी से पतली यहां पर हमें बनाने है फूरी बॉरी बनाना है फिर उसमें हमारे स्टाफिंग कूप सारा भरो जितने आपका बड़ा पूरी हो फिर स्टाइचे वाटर अपलाई करो गठीना कि कि अगले बहुत प्रब्रें बहुत होता ह तो जब एक पर आप सील कर लो तो फिर से दुबारा से प्रेस करो अपनी अंगोठे के मदद से अबस आप सब के पाद करो में फॉक की चम्मस होती ही है बस उसे क्या करो जैसे मैं यहां पर डिजाइन दे रहे हैं बिल्कुल उसी तरह से थोड़ा सोस पर प्रेसर डाल के पर दिखे कि यह है उस्ट डिजाइन तो बस इसे अच्छे से डिजाइन दो आप क्या को रोग खूब सारी तेल डालो क्या होते बहुत सारी और मैं तुद्ध दिजाइन की भी गुजिया बनाई थी और बहुत सारी क्या था वाइल को सक नहीं करता है तो आप बेपिकर हों में वायल डालिए ठीक है और बस इसे लो फ्लेम पे आपकी सबसे इंपोर्टेंट आपकी वायल जादी हीट होनी चाहिए जादी हीट होगी तो आपका गुजिया अंदर से कुक नहीं होगा और फिर क्या होगा उपर से जल्दी गुल्डेन ब्राउन हो जाएगा अगर आपक आपकी फ्लेम कम होगी तो गुजिया सारा वायल को सब्सक्राइब बस उसके क्या करना है वीडियो में पर कुप करो अच्छे से आना मारी घुजिया बहुत ही रिस्टी बने थी बहुत ही कुर्कुरी सी हमारी घुजिया थी और स्टपिंग तो लहाजा बापता तो